हेलो स्टूडेंट्स आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हरियाना बोर्ड क्लास 12 केमेस्ट्री के इंपोर्टेंट mcq questions 2024 के लिए शुरू करते हैं वीडियो को मैं हूँ अजे और आप देख रहे हैं CCL chapter लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आपको बता देता हूँ अगर आपको क्लास 12 के किसी भी सब्जेक्ट के important questions या model paper क्योंकि आपके बार pattern बदला हुआ है काफी जादा तो सब के solution model papers के मैंने करा दिये हैं और important question की सारी वीडियो दो playlist के link में description में add कर रहा हूँ दोनों में आपको जो है सारी जो वीडियो है वो मिल जाएंगी उसके अलावा जो है यह website है जो आपके काम आईगी exam में बहुत ज्यादा Google पर जाकर सर्च करना CCL chapter dot com इस website पर हमने बहुत सारा content study material आपके लिए upload कर रखा है अब की बार हमने एक soap का section add किया हुआ है इसके अंदर आप जो है class 12 के किसी भी subject की paid PDF खरीद सकते हो कुछ subject के यह हमने with answer बना रखे important questions की PDF है यह और कुछ हमने जो है questions only कर रखे है अब यह जो PDF है इसे जो है तरीके से design कर रखे है हमने कि आपको जो है कम से कम पढ़ना पड़े और आप ज्यादा score कर पाओ अगर आप PDF को complete पढ़ लेते हो किसी भी subject के अगर आप खरीदते हो तो आपको जो है लगबग जो है average आपका ठीक है तो वह आपकी मर्जी है आप खरीदना चाहो तो खरीद सकते हो अब जो है अगर खरीदो तो यह code यूज कर लेना CCL 25 था कि आपको जो है discount देखने को मिले अब जो है उसके अलावा हमने important question mcq करा रहा हूं यह आपको यहां पर मिल जाएंगे important question में जो paid PDF मे या जो भी कुछ question exam में आने हैं सब कुछ मिलेगा उनमें तो अब जो important question है यहां पर आकर आप mc क्या उज़की practice कर सकते हो practice करना जरूरी है practice करोगे तब ही याद होते हो जल्दीशे तो मैंने answers hide कर रखे है questions के mcq में ताकि आप practice कर पाऊ अच्छे से उसके अलावा आपको पुराने papers मिल जाएंगे हरियाना बोड के 2016 से 2023 तक के सारे paper यहां पे मिल जाएंगे model papers with answer की बाकि सब कुछ free है सिरफ soap वाले section में पैसे लगेंगे बाकि सब कुछ यहां पे इस website पर free of cost आपको मिलने वाला है तो जरूर से visit कर लेना बहुत काम आएगे exam time में और अपने दो तो टोटल 13 चैप्टर आपके और 13 चैप्टर में से जो है मैंने चैप्टर वाइज मिलेंगे वह चैप्टर वाइज मिलेंगे ताकि ढूंड़ने में दिक्कत ना हो पढ़ने में दिक्कत ना हो आपको पहला question है mole fraction of a solute in 2.5 molar aqueous solution is तो mole fraction हमको निकालना है इसके लिए आप आपका जो mole fraction है वह निकल जाएगा solution का आपका जो अंसर रहेगा वह देखो मैं ऐसे सारे question कराऊंगो तो बहुत time लग जाए आपका और फिर बोलोगे sir video तो boring सी बना दी इसमें मजा नहीं आ रहा तो इसलिए मैं quickly कराऊंगा आप जो है मैं मैं बता दूंगा जो hint रहेंगे जैसे की formula लगेगा या कुछ लगेगा वह अपने book में से देख लेना है और अच्छे से practice करने है numerical निकाल के ठीक है क्योंकि numerical आते है exams में आपको भी पता है ये बात और chemistry वाले student एक चीद का जरूर ध्यान देना जिनके पास chemistry है n-c-e-r-t जो ये किताब है न आपकी इसके अंदर textual questions अभ्यास वाले person उत्तर और internal questions सारे करने हैं एक बार जुरूर पढ़ने हैं क्योंकि लगबग 70% paper उसी में से आपको देखने को मिलेगा अप डाउन तोड़ा बहुत हो जाता है exam में बड़ काफी ज़्यादा paper आता उसमें से हम लोग क्या करते हैं प्रदी fundamental जो ह हमको जब paper देते हैं तो हमें पता लगता है paper तो बड़ा जीमसा रखा हमने तो कभी देखा ही नहीं ऐसा paper हमने तो ऐसे question पड़े ही नहीं है वह ऐसा इसलिए क्योंकि तुमने ncrt नहीं पड़ी और board वाले ncrt में से paper बनाते हैं ना कि आपकी परदी fundamental में से तो इस चीज़ होगे तो आपको पता होगा किस तरीके से कौन सा procedure अपनाना है और जल्दी जो है आप ज्यादा revise कर सकते हो अब इसका जो answer है वह है 0.043 correct expression for elevation in boiling point तो explanation यह जो है हमको expression बतानी है expression रहे है आपकी delta tb is equal to kb. multiply में है यह in the following case कुछ question में most important लिखावा मिलेगा समझ लेना वह question बह करना है ठीक है in the following compound which has minimum boiling point इनमें जो है minimum boiling point का question आता है लगलग जो है options आपको दे दिये जाते है तो आपको उनमें से चार्टना होता है concept यूज करोगे तो आप विजिली इनको निकाल सकते हो तो इसमें किसका है h2s का in the given alkaline halide which one has minimum boiling point किसका जो है minimum boiling point होता है in options के according तो options के according option बदलते रहेंगे लेकिन पूछेंगे वही सेम चीज इसके लिए एक ही concept यूज करना है वो उसी के concept के बिहाब पर आपको फिर इनके atomic mass atomic number वगारा पता होने चीए compounds के तो उसके according फिर आप solve कर पाऊगे इनको वहोतीजी रहेगा which has highest boiling point इनमें से highest boiling point किसका है तो वह आपका option A CH3 CH2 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 OH in the following which has highest boiling point इनमें से highest boiling point किसका है CH3BRIFCl तो किसका है CH3I का है maximum amount of a solid solute that can be dissolved in a given amount of a liquid solvent does not depend on तो यह पूछ रहे हैं हमसे मदलब कि maximum amount किसी solute में हम डालते हैं that can be dissolved in a given amount of liquid एक liquid में हम dissolve कर सकते हैं वह किस चीज़ के वह dissolution है ना जो वह किस चीज़ के ओपर depend नहीं करता वो है pressure के ओपर यह depend नहीं करता है low concentration of oxygen in the blood of people living at high altitude is due to तो जो पहाडों पर लोग रहते हैं high altitude में उनके blood में oxygen का level की concentration कम होती है क्यों होती है क्योंकि low temperature low pressure होता है atmospheric high atmospheric pressure होता है कुछ भी नहीं तो क्या होता है पहाडों पर आपको पता होगा low atmospheric pressure होता है और उस जैसे वहाँ पर oxygen सही से dissolve नहीं हो पाती the unit of ubliscopic constant जिसकी जो unit है वो क्या रहेगी तो unit रहेगा आपकी के केजी मोल इनवर्स कि मोलारीटी मोलारीटी ओफ 900 ग्राम ओफ वाटरीज तो एक्स टूओ का जो है मोलारीटी निकालनी है quantity आपको दे रहे इसमें इसमें मोलारीटी थी इसमें मोलारीटी है प्योर वाटर की तो इसमें भी फॉर्मूला लगेगा अंसर रहेगा same 55.5 इन दा फॉलोविंग strongest acid इन में से जो है यह question का concept अच्छे से करके जाना strongest acid strongest base है ना या weakest acid weakest base यह concept जरूर कर लेना अच्छे से यह वाले concept पर question मिलेगा ही मिलेगा आपको ठीक है अलग-अलग compounds दे देंगे आपको कोच भी तो आपको पता होना चाहिए किस तरीके से आपको निकालने है वो तो इन compound में से जो strongest acid है वो बताना है तो वो रहेगा आपका hclo4 isotonic solution आरदा solution having same तो isotonic solution में क्या से होता है concentration osmotic pressure surface tension viscosity तो क्या होती है osmotic pressure जो है same होता है moral elevation constant is also cold यह जो है को यह moral elevation constant इसको एक और नाम है इसका क्या नाम है वो हमसे पूछ रहे हैं तो वो नाम है इसका ablioscopic constant यह question में घुमाते रहते हैं कभी aggloscopic constant का पूछ लेंगे कि इसका जो है दूसरा नाम क्या है which of the following highest value of want of factor highest value किसकी है want of factor में इसमें यहाँ पर 0.1 mole है सारे compounds का तो इनमेंस आपको बताना है तो अंसर रहेगा हमारा al2so43 symbol for the cryoscopic constant तो symbol क्या यूज करते हैं cryoscopic constant के लिए तो वो है आपका kf which is the what is the value of want of factor for compound ये बदल सकते हैं तो want of factor आपको निकालने आने चाहिए उसके लिए concept है ये पूरा इसको अच्छे से करके जाना है इसमें से कहीं सारे question देखने को मिलेंगे इक्जाम में मतलब आते हैं question question set में जरूर आएगा यासा question तो कितना रहेगा हमारा पांच which is most basic ये जो है concept मैंने बता दिया था कि ऐसा basic strong basic strong acid ये वाला concept पढ़ लेना एक की concept पर सारा content ये वाला और question मिलेगा चारो सेट में मिलेगा एक question जरूर से इनका तो most basic बताना है इन में से कौन सा है NH3 ammonia what is the value of one of factor अब compound बदल दिया है one of factor की value बतानी है तो one of factor की value है 5 5 in which bond angle is maximum इन में से bond एंगल किसका maximum होता है उसके लिए आपको जो है bond structure छापने आने चाहिए तो किसका होता है यहां पर वह होता है आपका H2O वह क्यों होता है ऐसे होता है ऐसे इस तरीके से सबसे बड़ा एंगल तो यहीं होता है बाकी compound के अगर एंगल बनाओगे तो वह इतना एंगल नहीं बना पाते जितना यह रहता है ठीक है तो इसका जो है ज्यादा बोर्ड एंगल बनता है इंडिपेंडेंट ओफ टैंप्रेचर इनमें से कौन सी चीज है जिसमें टैंप्रेचर का कोई फरक नहीं पड़ता तो वह क्या है मोलारीटी क्योंकि देखो फॉर्मूला के बेस पर यहीं हमारा एंसर रहेगा नेक्स चैप्टर देखती है चैप्टरन नंबर 2 इल्लैक्ट्रो कैमेस्ट्री की करता है नेचर ओफ उसका उसका उस्का इनि काल सकता है, ने रखोस सोल्ट से हम जो है, इसका हम ऐसको इसको घोलता है, तो उससे हम अग्वाईटल नहीं निकाल सकते, वह कौन सी मैटल में से, वह है आपकी CA, यानि कालिसियम, रस्ट इज मिक्स्चर ओफ रस्ट किसका मिक्स्चर होता है इसमें जो कमपाउंड रस्ट जो है उसका फॉर्मुला पूछ रहे हैं बेसिक सी बात है यह आपसे आपके देखने को मिलेंगे तो इन में से आपका रहेगा यह दो चीजों का मिक्सर होता है रस्ट रस्ट यह जर जो होता है वह वह वाला तो इसमें के लिए हमको कितना चार्ज चाहिए होगा फॉर्मूले हैं कंसेट के बेस पर आपको भूक में मिल जाएंगा अगर आपके परदी फंड़ामेंटल नहीं भी है फंड़ामेंटल है तो आपको सारे फॉर्मूले मिल ही जाएगे लेकिन सारे नुमेरिकल सौल करके जरूर जाना आपकी तैयार इतनी खतरनाक लेवल पर और आप फुल टू फुल मार्स भी ला सकते हो chemistry के अंदर लेकिन आपको सारी जो है महनत करनी पड़ेगी सारे जो questions जो मैं आपको प्रवाइड करा रहा हो सारे शोल करने हैं महनत करनी है अगर आप सारे गेम चेंजिंग हो जाता अगर आप concept नहीं कलियर करके चलते तो फिर जो है दिक्कत होती है एक्जाम के अंदर तो यहां पर जो है कितना चार चाहिए आपको तीन फ्राइड का which of following statement is correct इन में से कौन सी statement जो है सही है Electrolysis of dilute and Neoh gives H2 at cathode and O2 at anode Electrolysis of H2SO4 gives H2 at cathode and O2 at anode Electrolysis of aqueous KF solution gives F2 at cathode या कुछ भी नहीं तो कॉन सांसर रहेगा यह है हमारा Electrolysis of H2SO4 gives H2 at cathode और Oxygen जो है हमें एनोड पर मिलेगी इस compound में तो बाकियों में जो हैं में ऐसा नहीं मिलता है जो statement इनों ने दे रखी है नेक्स्ट कोश्चन है graphite is a good conductor of electricity due to presence of graphite जो है carbonic compound है तो इसमें जो है electricity की conductance बहुत अच्छी है तो इसके पीछे क्या करना loan pair of electron है free valence electron है cation anion कौन सी चीज है वो है free valence electron for the given cell reaction यह cell reaction हमको दे रखी है दो यह reaction आते हैं खालतोर पर एक copper वाली एक magnesium वाली तो mg, mg2 positive, cu, cu 2 positive, cu तो इसमें जो है आपको given cell reaction दे रखी है अब हमसे बता रहे हैं option के हिसाब से decide करना है यहाँ पर magnesium cathode है, copper cathode है, copper oxidizing agent है या कुछ भी नहीं है तो क्या answer रहेगा copper as cathode, copper यहाँ पर cathode का काम कर रहा है सेम ऐसा ही है इसमें भी copper, copper 2 positive, ag positive और ag तो इसमें जो है आपको बताना है options के according copper cathode पर है, ag cathode पर है, ag oxidizing agent है, कुछ भी नहीं है तो क्या है, ag cathode पर है, number of farads required to reduce one mole of MnO4 negative into Mn2 positive, इस compound को इसमें बनाने के लिए एक mole, तो उसके लिए हमें कितने farad power चाहिए, energy चाहिए, तो वो कितने farad है, वो है 5 farad the SI unit of molar conductivity are, molar conductivity की SI unit बताना है, SI unit जरूर पढ़ना है, जो भी basic सी चीज़े, जो भी concept आप करों, SI unit पढ़के जाना, उनकी काम आती है, exam में पूछ लेते हैं, खास तोर पे 3rd chapter की, वो जरूर पढ़के जाना, उस chapter से, SI unit है molar conductivity की, तो वो क्या रहती है, SM square mole inverse standard electrode potential for standard hydrogen electron, देखो दोनों चीज़े standard है, electrode potential भी है, और standard ही hydrogen का electrode है, तो उस case में power क्या रहेगी है, हमारी वो रहेगी, सुन्य, 0, कुछ नहीं है, तो standard में 0 रहती है, Fused NaCl on electrolysis gives on cathode is, तो क्या देगा वो हमको cathode के उपर, Fused NaCl में, तो वो मिलता है आपको sodium, यानि NaCl है, Na जो आपका अलग हो जाता है, यहाँ पे, इन dry cell, which of the following is electrolyte, इन में से electrolyte कौन सा है, dry cell के दंदर, dry cell पता है, आपको यह जो घडियों में cell well दोते हैं, वो उस type के cell, तो उसमें जो है आपने अगर ध्यान दियाओ बीच में काला सा powder होता है, तो उसके बारे में ही साइद यह बात कर रहे हैं, आप से dry cell में, कौन सा compound होत तोर पर, potassium hydroxide, sulfuric acid, ammonium chloride, magnesium dioxide, तो कौन सा होता है, magnesium dioxide, sorry, magnesium dioxide, next chapter देखते हैं, चैप्टर में जो है, इस चैप्टर में, chemical kinetic, इसमें order of reactions हैं, और इसमें खास तोर पर, units पर जरूर ध्यान देना है, rate constant की unit आप से पूछी जाती है, बहुत बारार्खितिक जाम में, तो इस चीज़ catalyst का role क्या होता है, Gibbs energy of reaction को change करना, enthalpy reaction को change करना, activation energy of reaction को change करना, above, तो कौन सी है, activation energy of reaction, तो इसको जो है, ये change कर देता है, unit of rate constant for a zero order reaction, zero order reaction के लिए unit rate constant की क्या रहेगे आपकी, वह है आपकी mole, liter inverse, second inverse, time required for 100% completion of zero order reaction, zero order reaction है, और उसका 100% complete अगर वो होती है, तो उसके लिए हमें कितना time required रहेगा, तो वो रहेगा, t100 is equal to a upon k, आरहनियस equation is represented by, तो आरहनियस equation को हम कैसे represent करते हैं, k बराबर ae is equal to a power में, minus ea upon rt, ठीक है, during decomposition of an activated complex, तो क्या होती है, activated complex का जब decomposition होता है, energy release होती है, energy absorb होती है, energy में कोई फरक नहीं पड़ता, या कुछ भी नहीं, तो क्या है, energy is always absorbed, energy ली जाती है, जब decomposition हो रहा होता है, identify the order of reaction from given constant, यहाँ पर हमको constant दे रखा है, आपको इस चीज के लिए, यह चीज ध्यान देना, यहाँ पर value कुछ भी randomly पठक देते हैं हमको, आपको इनकी unit पर ध्यान देना है, कुछ दिमाख नहीं लगाना, unit पर ध्यान दोर पता लग जाएगा, कौन से order की reaction है, क्योंकि अलग-अलग order के लिए, अलग-अलग जो units है, वो इस्तिमाल होती है, तो वो simple है funda, उस तरीके से आप जल्दी mcq को solve कर पाऊए, numerical में value पूट करते मत फिर न, unit से पता लग जाएगा, ठीक है, तो यह कौन से order की reaction है, 0 order की, next question है हमारा, our catalyst, increase the rate of reaction, then what will be the effect on rate constant, तो rate constant पर क्या effect पढ़ेगा, जब rate of reaction को catalyst बढ़ा देता है, तो rate constant बढ़ जाता है, घट जाता है, increase, decrease, या कुछ भी नहीं होता, none of above, तो क्या हो जाता है, increases हो जाता है, बढ़ जाता है, वो, if rate constant for our reaction is mole, liter inverse, second inverse, then order of reaction, यह आपको unit दे रख की है, rate constant की, तो बता दो भाई, कौन से order की reaction है, घुमा फिरा के आपसे पूछना वही है, इनको, rate constant की तीन unit है, आपकी तीन चार, वो पढ़ लेना, बस उन में से ही question मिलेगा, आपको उलग-बग सारे सैटों में मिलने के chance है, इस question की, तो अच्छे से पढ़ना है, यह वाल inverse, second inverse है ना, अब अगर आप ध्यान देते हो, यहाँ पर लीटर inverse है, यानि कि हमारा zero order reaction होने से यह वाली है ना, तो यह चीज़ आप ध्यान देना है, बस आपको और आपका काम नहीं पढ़ता जाएगा, अब यहाँ पर बता दो इसमें, इसका recording क्या rate of reaction है, तो वो है second order reaction, next question है, for our reaction, N2 plus 3H2 reaction होती है, और दो ammonia बनते है, the rate of reaction with respect to ammonia will be, तो कौन सी rate of reaction रहे गी, हमारी वो रहेगी, C वाला option, यानि कि plus 1 by 2D NH3 upon dt, तो यह हमारी rate of reaction रहेगी, if half life of a period, first order reaction is 100 seconds, यदि half life of period है, आधार time उसमें spend किया है, first order reaction, वो है 100 seconds, then rate constant will be, तो rate constant क्या होगा, फर्मुले में put करो, निकल जाएगा, answer आपका, answer रहेगा, 6.93 into 10 की power minus 3 seconds, क्योंकि time पूछा, यह चीज़ ध्यान देना, पूछा क्या है, कि rate constant क्या रहेगा, इसमें, options के according हमको second देरका, second पर देना, ठीक है, half life period of a first order reaction depend on, half life period, जो है first order reaction कि किस के उपर depend करती है, concentration of reactant, concentration of product, rate constant of reaction, कुछ भी नहीं, तो किस पर करती है, rate constant of a reaction, the unit of rate constant for first order reaction, unit पूछी गई है rate constant की, तो वो क्या रहती है, हमारी time inverse, an example of zero order reaction is, तो zero order reaction का इल में से कौन सा example है, thermal decomposition of hi on gold surface, hydrogenation of ethene, decomposition of N2O5, inversion of sucrose, तो कौन सा है, thermal decomposition of hi on gold surface, यह zero order reaction आपकी, if rate of a reaction is independent of the concentration of reactant, then reaction is, तो उस case में जो reaction है, वो कौन सी होगी, तो वो कौन से order की होगी, zero order reaction होगी, rate constant हमको दे रहा है, of reaction, rate दे रहा है, k, a, 2, b, minus 3 by 2, the order of reaction is, तो उस case में order of reaction क्या है, यह formula दे रहा है, kind of हमको, और यह हमको बता रहा है, सिधा सिधा ही, तो वो order of reaction क्या है, 0.5, half life, जो है reaction है, next question देखते है, identify the order of reaction from the given constant, अब यहाँ पर unit देखो, unit से पता लग जाएगा तुमको, तो कौन से order की reaction है, second order की reaction है, यहाँ पर इन चीजों में घुसर आई नहीं, आपको, सिधा unit देखो, पता लग जा रहा है, आपको और यह आते हैं, question अच्छे से करके जाने है, एक table मिलेगे आपको book में, NCRT के book है आपके पास में, तो नहीं है, तो प्रदी fundamental में भी मिल जाएगे दर उदर कहीं, क्योंकि जादतर स्कूलों में वही पढ़ाते हैं, तो दिक्कत वो है, next question देखते है, our reaction is second order, इन्होंने बत पर क्या आसर पड़ेगा, तो यह आपकी one by four times हो जाएगे, NCRT का question है, textual questions में से, यह question MC की उजवाले भी, तो इस तरीके से ही देते हैं, चादातर question मैंने जब देखे न, तो लगबग paper उसमें से ही बने हुए थे, हर साल का यही scene है, आप बताते नहीं है, कोई analysis करता नहीं है, तो वो दिक्कत रहती है, और आप पढ़ते भी रहें, यह आप सोचते हो, textual question है, कहां ही पूछेंगे, और board में वही आते रहती है, one upon four time, our reaction is second order with respect to reactant, यह एक ही question है, जो बुक में अगर आप उठा के देखते हो, दोनों यह question और यह question एक ही जगह पर रखे हुए, आप के, मतलब one करके और two करके, ऐसे करके थे, यह question मैंने देखे थे, तो affected, if concentration is doubled, यहाँ पर double कर दी थी, वहाँ पर जो है, half कर दी थी, डबल कर दी थी, तो यहाँ पर reaction क्या हो जाईगी, four times हो जाएगी, our reaction is first order in A, and second order in B, what the, write the rate law equation, rate law की equation बतानी है, अगर first order reaction A है, हमारी second order वा काबर होगा, के, A की पावर, एक, B की पावर, दो, next chapter देखते है, fourth chapter, the D and F block elements, in the following, strongest reducing agent is, इन में से strongest reducing agent कौन सा रहेगा, तो वो है BIH3, इसके लिए भी concept रहता है, आपका molecular concept रहता है, तो उसके basis पर ही रहते हैं इन चीजे, which of the following ion is colorless in aqueous solution, colorless इन में से कौन सा solution होगा, इसक में तो, तो उसको पढ़ोगे, तो पता रग जाएगा, कौन सा colorless है, कौन से में कौन सा color आता है, तो फिलाल हमारा answer रहेगा, SC3 positive, which one is color, इन में से color कौन से में आएगा, तो वो है मारा TIH2O6 3 positive, यह जो है compound के ओपर depend करेगा, इसको solve करना पड़ेगा, आपको, basis, zone, main, metal, कौ variable oxidation state, कौन सा element जो है variable oxidation state नहीं दिखाता है, तो वो है हमारा SC, scandium, which of the following oxidation state is most common among the lengthenoids, तो lengthenoid में कौन सी common है हमारी, वो है plus 3, the oxidation number of cobalt, cobalt का oxidation number पूछा है, compound को दे रहा है, इसमें बताना है, तो oxidation number क्या है, cobalt का minus 1, which one is colored, इन में से colored compound कौन सा, इसके लिए मैंने बता दिया, आपको table पड़ोगे, तो पता लग जाएगा, आपको structure बनाना पड़ेगा, फिर पूरा इसका की structure अगर नहीं बना पाए, तो फिर वहाँ पर गडबर कर सकते हो, आप यहाँ पर chances रहेंगे, तो लेकिन वहाँ पता लग जाएगा, उसमें जो है कुछ element colorless है, तो primary metal ढूंड process is used to prepare, हैबर प्रोसेस को क्या बनाने में इस्तमाल करते हैं, वो है ammonia बनाने में इस्तमाल होता है, what is the magnetic moment of scandium 3 positive iron, तो magnetic moment क्या रहेगी, formula के बेस पे है यह, तो वो रहेगी आपकी 0BM, वैसे table भी बनी हुए, कुछ-कुछ basic जो compound हों की magnetic moment के लिए, बुक में table भी बना के दे रह क्या, उसमें से ही पूछते हैं, ज्यादतर टाइम यह, number of unpaired electron in ni2 positive r, तो unpaired electron कितने हैं, इसमें compound में 2, oxidation number of pt in k2 ptcl6, इस compound में oxidation number क्या है, pt का, तो वो रहेगा हमारा, plus 4, what is the magnetic moment of niCl4 to negative complex, तो यह जो compound हमको दे रखा है, इसका magnetic moment बताना है, आपको calculate करके, वो है 2.82 bm, next chapter देखते हैं, इसमें से बहुत mcq आते हैं, बहुत ही ज्यादा, गदर मचाता है यह chapter, chapter 5, coordination compound, आपको भी पता है, chapter hard है, यह थोड़ा सा, थोड़ा सा hard है, ज्यादा hard भी नहीं है, अगर आपने concept को अच्छे से करा हुआ है, which complex exhibits geometrical isomerism, geometrical isomerism, इनमें से कौन सा complex दिखाता है, तो वो है यह, ptcl2p, देखो यह compound ऐसा नहीं है, fix रहेंगे, यह बदले भी जा सकते हैं, वैसे ज्यादर time मैंने देखा, repeat same ही दे देते हमको उठा के यह, लेकिन बदल भी सकते हैं, इस चीज़ का ध्यान लखना, concept पता होगा, तभी आप इनको attempt कर पा हुए सही से, ptcl c2h532, what is the coordination number in the compound, यह compound देखा, इसका coordination number यह, coordination number निकालना, जरूर सीख लेना, compound का आएगा ही आएगा, question exam में, ठीक है, तीन चीज़े सीखनी है, आपको main तो, ठीक है, ध्यान रखना, तीन चीज़े, एक तो मैंने शुरू में question बता जिया था, एक chapter का, कि वो जरूर करना है आपको, मलब हाई, मलब एक तो, weak, strong, base, acid वगारा, वो चीज़े calculate करनी आनी चाहिए, किस तरीके से कौन सा acid strong रहेगा, कौन सा कमजोर है, कौन सा base strong है, कौन सा base कमजोर है, वो चीज़े calculate करनी आनी चाहिए, उसके अलावा आपको oxidation number सीख लेना, निकालना, oxidation number कैसे निकालते ह है, compound का, atom का नहीं, compound का, वैसे ही, coordination number सीख लेना, compound का निकालना, यह ऐसे question है, जो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, आते ही आते हैं, लगबग हर बार के exam में, तो, इनको अच्छे से concept को अच्छे से करके जाना, कई तुम सोचों कि मैं तो रटके बाग जाता हूँ, व ज्यादातर जो exam में आते हैं, च्छे ही मिलेगा, आपको देखते जाना भी अभी, आगे और भी आते रहेंगे, questions, ज्यादातर में च्छे ही मिलता है, आपको अंसर, एक आध ही होगा, बूला बिस रहा, अगर कुछ ना समझा है, और 6 option में है, तो 6 ही मिलेगा, प्रायोटी कोडिनेशन नमबर ओफ को NS3CL कमपाउंड, अब यहाँ पे चीज आप कंफ्यूज जरूर हो रहे होगे, कि सर ये कोडिनेशन नमबर जो है, कंपाउंड में अलग अलग चीज़ें पूछी जा सकते हैं, कंपाउंड के अलग जो है, नाम देके भी पूछा जा सकता है, आप फिर कंफ्यूज हो जाते हैं बच्चे जाके, कि सर अमें ये तो पूछा ही नहीं को उनसे का निकालना है, तो इस चीज़ का ध्यानक ना कई तुम कंफ्यूज हुए पड़े रहो, जैतर फर्स्ट आटम का निकालना होता है, या फिर जो में प्राइमिर आटम है, उसका नि प्राइमिर आटम कोन सा है, फिर प्राइमिर आटम का ही, प्राइमिर जिसके अरा स्ट्रक्चर चप रहा है, तो उसका फिर बनाना पड़ेगा, उसका निकालना पड़ेगा आपको ठीक है, कहीं तुम confuse पड़े रहो, फिर वहाँ पेपर में कि यह क्या हो गया हमारे साथ, question ही गलत था, question गलत नहीं होते, फिर नंबर कर जाते है, फालत हुगे, तो यहाँ पर एक्रोमियम का क्या रहेगा, 6, जैसा कि मैंने बोला था, ज्यादतर में 6 ही मिलेगा, यहाँ पर कोबाल कर लेना, ठीक है, लेकिन जाद अज़र में तुक्के में 6 मिल जाता है, और अगर आप ध्यान दोगे न, सारे उप्सों में देंगे 6, क्योंकि इनको भी पता है, कि तुम लूपोल यूज कर सकते हो, which type of isomerism present in, यह दो compound हमको दे रहे है, इनका isomerism कौन सा प्रजेंट इन मे होगा, इन में आपको calculate करना पड़ेगा, सारों का तब ही पता लगेगा, तो वो रहेगा आपका FECO5, what is hybridization of nickel in, यह जो है compound दे रखा है, इसमें जो है hybridization पूछ रखे, कौन सी वाली होगी nickel की, तो वो है SP3, what is relation between, दो compound देंगे आपको, और इसमें जो है relation पूछा है, कौन स ionization और solvate, तो कौन सा रहेगा, ionization, ज्यादतर में तो आयन वाले ही मिलते हैं, most of the time, तो, which type of isomerism present in, CR, NH3, CL, BR, और इस compound के अंदर, कौन से type का isomerism होगा, geometrical, next question है, हमारा in the following complex is, which metal has zero oxidation number, इन में कौन से का zero oxidation number होता है, nickel, cobalt, CO4, in the following, which is strongest legend, तो इन में से strongest legend कौन सा है, वो है CN negative, which element will show highest oxidation number, इसमें सबसे ज्यादा oxidation number किसका होगा, इसके लिए आपको पता होना चाहिए, oxidation number कैसे निकालते हैं, वो ज्यादा जरूरी है, इसलिए मैंने सीख के जरूर जाना, MN का होगा है, यहाँ पर, what is the ambiental legend, तो इन में से ambiental legend कौन सा है, वो है मारा CO3 to negative, the oxidation number of chromium, इन यह जो compound है, इसमें oxidation number पूछा है, chromium का, तो वो रहेगा आपका plus 3, next chapter देखते हैं, next chapter आपका हेलो एलकेन और हेलो एरीन वाला, तो इस चैप्टर में पहला question है, the ease of dehydrogenation of alkyl halide with alcoholic KOH ease, तो वो कौन सा रहेगा, वो रहेगा, तीन डिगरी वाला पहले, फिर दो डिगरी, फिर वन डिगरी वाला, tertiary, secondary, primary कहते हैं, तो इस तरीके से होते हैं, और इनोंने degree बना के highlight करते हैं, वन डिगरी alkyl halide would prefer to under go, तो जो primary alkyl halide है, यदो को ये confuse करते हैं, कभी-कभी one degree लिख देंगे, कभी primary लिख देंगे, तो confuse मत हो जाना, primary, secondary, tertiary होते हैं, alkyl halide तो ये वही है, primary वाले का पूछा ह है, तो कौन सी reaction रहेगी, वो रहेगी, SN2, copper sulfate dissolves in excess of KCN2, तो क्या देता है, वो जब हम copper sulfate को घोलते हैं, KCN के अंदर, तो आपको जो compound मिलेगा, वो मिलेगा, CuCN2, organic compound which so complete stereochemical inversion during SN2 reaction, तो कौन सा compound होता है, वो होता है, CH3Cl, which metal has highest density, ये तो सब को पता है, सबसे ज्यादा तेज़ी से होगी, CH3BR में होगी, next question है, यहाँ पर compound दे रखा है, C6H5Cl, और CH3Cl, पलस 2NO, dry ether की presence में एक reaction होती है, compound बनता है, CH3, और ये नाम ही भूल गया, मैं तो इसका, पलस 2NCl, तो ये जो reaction है, इस reaction का नाम क्या है, ठीक है, ये reaction वैसे तो आपको याद ह करनी है, reaction, important question जब करोगे, woods fitting reaction है, exam में पूछी जाती है, reaction, reaction को जरूर याद करके जाना, देखो, अगर चाहो तो paid PDF खरीद सकते हो, उसमें मैं सारी important reaction, important questions, और बाद में MCQ cover कर रखे हैं, उसके बाद extra questions, जो गई, उनमें से भी पूछे जा सकते हैं, complete PDF अगर अच्छे से य जाओगे, तो पास तो तुम फिर भी हो जाओगे, वो आपकी मर्जिया बाकी PDF खरीदनी हो, ना खरीदनी हो, मैं जश्ट आपको recommend कर सकता हूं, which of the following organic compound are formed by woods reaction, तो wood reaction में कौन सा जो organic compound है, वो बनता है, alcohol बनता है, ये जो है hydrocarbon बनते हैं, अलोलकेन या हैलोलीन बनते हैं, तो वही है ये, और ये SN2 reaction प्रैफर करेगा, next question है, यहापे CH3Cl है, के CN की presence में reaction होती है, compound बनता है, और ये compound फिर से react करवाते हैं, इसका हम NA, C2H5OH की presence में, फिर जो product बनेगा, वो product क्या है, उसके लिए reaction करनी आनी चाहिए, ये बनेगा आपका CH3, CH2, NH2, which one of the following is the highest dipole moment, इन में सबसे ज़्यादा dipole moment, किस जो है compound की रहेगी, CH2, CL2, इस compound की रहेगी, next chapter देखते हैं, chapter number 7, alcohol, phenol and ether, पहला question है, acid anhydrides on reaction with 1 degree amine give, तो क्या देता है वो, वो देता है हमको, amide, alkyl halides are present from, prepared from alcohol by treating with, alkyl halide, जो है alcohol से prepare करे जाते है, alcohol की मदद से, किस के साथ reaction करने पर, बलब इन में से किस की reaction करेंगे, तो alkyl halide बन जाएंगे, तो वो है HCl और ZNCl2, alcohol में जब इनकी presence में reaction कराएंगे, तो फिर ये जो हमारा alkyl halide बन जाता है, molecular formula बताना है, ether का, सबसे easy question है, ये तो आपका है ना, tocian, H2N plus 2O, which of the following is most acidic, सबसे ज़्यादा acidic compound इन में से कौन सा है, benzyl alcohol, cyclohexanol, phenol, m chlorophenol, तो वो रहेगा, m chlorophenol, अगर आपको मिले ना, किसी compound में, जैसे dash करके लिखावा, m, p, या कुछ लिख देते हैं, most of the time, वही मिलता है, आपको answer में, कि वही जो है, सबसे ज़्यादा acidic रहता है, Williamson synthesis is used to prepare, Williamson synthesis ये एक reaction है, तो इससे क्या बनाते हैं, तो इससे बनाते हैं, एथर, ये reaction दे रखे हैं हमको, एक compound है, पलस में HI ये एक reaction होती है, और एक product बनता है, A और B, तो ये पूछ रहे हैं, A और B, ये दोनों product का नाम बता दो, क्या क्या बनेंगे, तो वो बनेंगे हमा हमारा CS33COH, next question है, CS3, CS2, OS, जो है, ये reaction करता है, H2SO4 की presence में, और एक compound बनता है, तो ये compound क्या है, तो ये है आपका C2H4, यानि कि CH2, CH2 double bond के साथ में, ये जो compound है, वो बनेगा, ये reaction काम किया है, वैसे भी, तो reaction भी ध्यान रख सकते हो, आप, देखो, मैं, जो important question करोगा, न सकते हैं, any soul, ये जो compound दे रखा है, with HI, at 373 Kelvin temperature will give, तो वो क्या देगा हमको, तो गर तुम ध्यान देते हो, यहाँ पर एक reaction आई थी, थोड़ी दिर पहले ही रुको, ये वाली है न, देखो, OCH3 है, और HI है, और यहाँ पर भी क्या है, OCH3 है, HI है, temperature भी same है, और ये compound क्या बने बनेगा, वस question को घुमा दिया गया है, थोड़ा सा, ठीक है, तो ये आपका compound ये बनेगा, next question रेखते है, arrange the following order of increasing their acidic strength, acidic strength के according जो है, हमको यहाँ पर arrange करने, arrange करने का यहाँ पर मतलब यह नहीं है, कि आप लगा होगे सबको line में, आपको यहाँ पर basic सी बात ये कहना चाहरे है कि सबसे ज़्यादा acid बता दो, कौन सा है, तो वह है P-Nitrophenol, ठीक है, next question है, CH3, CH2, OH, इसकी reaction हम कराते है, H2SO4 की presence में, तो compound बनेगा, ये फिर से आगया, ये question अभी करके आयते हैं, मैंना, C2H4 वाला, repeat हो गए ये question, in the preparation of alkyl halide from alcohol, which of the following reagent is preferred, तो कौन सा reagent prefer किया जाता है, reaction के दुरान, PCL5, which is the strongest acid in the following, इन में strongest acid कौन सा है, तो वह है CH3, OH, which one is strongest acid, इन में से कौन सा है, इन में से रहेगा, आपका P-Nitrophenol, ये भी साथ, repeat हो, and I think, C2H5O, C2H5 plus HI, तो दो compound बनेगे, compound का नाम बता दो, तो वह बनेगे, C2H5OH, C2H5I, reaction of benzene, diogenium chloride with ethanol will give, तो ये जो है, benzene, diogenium chloride, ये reaction करता है, इथेनोल के साथ में एक product बनता है, तो product क्या रहेगा आपका, तो वह product बनेगा benzene, which is least acidic, इन में से सबसे कम acidic कौन सा है, वो है C2H5OH, reaction दे रखी है, C6H5OCH3 plus HI, ये same reaction है, अगर आप ध्यान देते हो, ये वही है, वो diagram चाप रखा था, ये diagram भी टेड दो बार दिखाई थी, और है, ये वही reaction है, question मैंने add इसलिए करे हैं, ताकि तुमको याद हो जाए, question ऐसे ऐसे पूछते है, गुमा गुमा के, कि तुम घूम जाओ, वहाँ पे, तो ये वही compound है, और वही reaction है, और product भी वही बनने वाले हैं, ठीक है, C6H5OH, और CH3I, next question है, are tertiary alkyl halide would prefer to undergo, तो कौन सी reaction करेगा tertiary, ठीक है, primary का आमने देख लिए SN2 करता है, secondary वाला करता है, sorry, tertiary वाला करेगा, elimination वाला, ठीक, elimination जो है, reaction को prefer करेगा, next chapter देखते हैं, aldehyde, ketone and carboxylic acid, इसमें जो पहला question है, which of the following, which on heating with aqueous KOH produce acetaldehyde, तो ये जो है, कौन सा compound बनाएगा, plus KOH करो, reaction करनी है, सारों के साथ में करके देख लेना, जो उन से में ST aldehydes के लिए आपको पता होना चाहिए, कि इसका formula क्या है, और अराम से निकल जाएगा, कोई बड़ा इसू नहीं है, तो वो अपका compound है, CH3CHCl2, iodofoam test is not given by, तो किसके नाम रहेगा, ethenoic acid, which metal carbonyl has the strongest carbon oxygen bond, तो किस में होता है, वो इसमें से कौन से compound में, वो है, MnCO6 positive में, a strong base can abstract an alpha hydrogen from, तो किस में से जो है, abstract कर सकता है, ketone से, in the following strongest acid is, इनमें से strongest acid कौन सा है, ये concept मैंने शुरू में बोल दिया था, concept पता होना चाहिए, कि strong acid, weak base, कौन सा कैसे होता है, खास तोर पर पूछते हैं, तो weak acid पूछेंगे, या strongest acid पूछेंगे, ज्यादता टाइम तो ये देखा है, मैंने exam में जब भी पूछा है, तो इसी तरीके से पूछा है, हर एक chapter में पूछा है, कहीं जे भी मर्जी मू ठाके पूछ लेते हैं, लोग, आपको concept पता होना चाहिए कि strongest acid निकालते कैसे हैं, तो इसमें रहेगा हमारा C6H5COOH, which type of organic compound are prepared by Gartam and Coach reaction, ये reaction है, इसे कौन सा compound बनता है, तो बनता आपका aromatic aldehyde, यहाँ पर एक reaction दे रखी है, इसकी जो है, हम reaction कराते है, PDBSO4, H2SO4 की, तो यहाँ पर ये compound बन नाम का, तो ये reaction का ना reaction आपकी, तो reaction का नाम है, Rosenman reduction reaction, aldehyde and ketone can be distinguished by, तो कैसे distinguish करेंगे हम aldehyde or ketone को, तो वो है tolens reagent के दवारा, which is strongest acid, इन में से fit से पूछ लिया, strongest acid चाहट लो कौन सा है, FCH2COOH, in the following reaction, यहाँ पर एक product है, ये वाला, मलब एक compound दे रखा है, और इसकी reaction कराते है, पानी के साथ म में करम करके, तो एक product बनता है, तो product का नाम बता दो, क्या बनेगा, तो वो बनेगा, B option, ये वाला, CHO, next chapter है, chapter number 9, amines का, ये थोड़ा सा आजीब सा chapter लगा, मेरे को बाकी chapters के comparatively, Hoffman bromide degradation reaction involved, तो इसमें कौन सी reaction, जो है, involved होती है, AR, CO, NH2, which of the following is 3 degree amine, tertiary amine की बात कर रहे हैं, ये तो कौन साइन में से, वो है, triethyl amine, Hoffman bromide degradation reaction from, तो इसमें से कौन सी reaction होगी, ARNH2, which of the, what is the name of this reaction, reaction का नाम बताना है, ARN2 positive x negative, इसको जो है, रियक्ट कराते है, copper और HCL की present में, और ये compound हमारे बन के आते हैं, तो ये reaction का नाम क्या है, वो है, गाटरमें reaction, exam में पूछते भ बहुत बार की question को answer, answer को question मना बना के पूछते रहते हैं, CH3, CO, NH2, BR2 और KOH की present में, एक product बनाती है, तो उस product का नाम क्या होगा, क्या product बनेगा, CH3, NH2, जो है product रहेगा, हिसको हम गरम करेंगे, डेल्टा देंगे, हीत देंगे, और product बनाएगे, एक product बनेगा, वो क्या रहेगा, वो है, CH3, CH3, receptor, reaction इन्वोल उसमें कौन सा compound involved होता है वो है C6H5CONH2 वी चीज है tertiary amine इनमें से tertiary amine कौन सा है तो tertiary amine है हमारा triethylamine next chapter देखते हैं यहां पे जो है alcohol दे रखा है और इसमें SOCl2 से जो है एक product बन रहा है X नाम का तो यह जो X है वो क्या है इसमें तो वह आपका B option chlorobenzene है या कुछ और नाम है पता नहीं मेरे को करोस confirm कर लेना अपना यह B option रहेगा आपका इनमें सबसे ज्यादा acidic कौन सा है यह वही है हमने पहले question देखे दे ना मलब सीधी लाइनों में लिख रखेते compound तो यहां पर अभी हमको थोड़ा गुमा के पूछे गए हैं डाइगराम चापके तो वह है आपका option A एक चीज़ ध्यान अगना आप chlorine या nitrogen वगरा जिस compound में add होगी वही compound सबसे ज्यादा acidic मिलता है most of time वही होगा ठीक है तो अगर आपको कुछ ना समझाए तो जोन से भी compound के formula में बाकियों में आपको मिले जैसे COH हो गया या बाकी तो मिलते हैं जिसमें आपको N मिल जाए CL मिल जाए तो वह ज्यादा acidic पाए जाते हैं जाजता time option में दे जहते हैं और वही आपका अंसर फिल रहता है next question है यहाँ पे NO2 के presence में यह compound है H2PD और ethanol के presence में एक product बनता है यह reaction हम उपर भी करके आये थे और same ही है यह तो इससे क्या बनेगा option ANH2 next chapter देखते हैं यह last chapter है हमारा bio molecules which of the following is stored in liver of animal तो इन में से कौन सा जो है liver में store होता है animal की वह glycosin which base is present in DNA but not in RNA कौन सा base present होता है DNA में RNA में नहीं होता लेकिन वह तो वह है uracil यह इस चीज़ को ज़रूर ध्यान अगना यह कहीं है तुम confused हो जाव यह option सारे पढ़ लेना थाइमीन cytosine uracil और ग्वेन इन में जो है देखो वीच बेसी प्रजेंट इन ने बट नोट आरन ने तो यह सारे जो है यहां पर डियाने में प्रजेंट होता आरने में नहीं होता लेकिन आरने में कहीं बार पूछ लेते हैं बागी options में से उठागे कि आरने में कौन सा होता वो बता दो तो यह ध्यान दखना थोड़ा सा option का भी इन the following which is not monosaturide sugar तो इन में से कौन सी monosaturide sugar नहीं है वह है maltose which vitamin is soluble in water बहुती easy question बच्चा level question है vitamin B जो है water soluble है riboflavin is तो यह क्या है यह vitamin B है मारा vitamin B1 is known as vitamin B1 को क्या नाम से जानते है थायमीन तब vitamin responsible for the coagulation of blood यानि कि खून जो है मारा जमा देता है न थक्का सा खून जो है मलब जम जाता जब चोट वोट लगती है तो उसके लिए कौन सा vitamin जो है responsible रहता है vitamin K glycogen is an example of glycogen किसका example है polysacuride का carbohydrate के टाइप है नहीं है तो उन में से है यह polysacuride तो उसका जो है यह example है which of the following amino acid is not optically active तो इन में से कौन सा amino acid optically active नहीं है glycine the vitamin responsible for यह फिर से आ गया विटामिन के है मारा यह repeat हो गया question हटा सकते आप इसको disacuride is to disacuride क्या होता है lactogen में से enzymes are enzymes कैसे होते है proteins है enzymes जितने भी enzyme होते है सरी में सारे जो है actual में glycogen is an example of glycogen किसका example है glycogen है polysacuride का example तो यह थे हमारे total mcq question answer इन में से numerical भी थे थोड़े बहुत ही थे numerical ज्यादा नहीं थे reactions आती है अम मैं overall conclusion ली बता रहा हूं क्या-क्या चीज़ेंगे आपको ज्यादा ध्यान देना है chemistry में oxidation नंबर निकालना सीख लेना coordination number निकालना सीख लेना कैसे निकालते हैं अलग अलग compound का ठीक है यह दो चीज़े तो बहुत अच्छे से करना है acid acid को निकालना कि कौन सा weak acid कौन सा strong acid उसका concept है वह आपको अच्छे से पढ़के जाना है समझ के जाना है तो इन में से question मिलेंगे कम से कम दो question इन मे से single question में जैसे भी दे वाट वो जरूर देंगे आपके exam में ठीक है तो इन topics को जुरूर से अच्छे से करके जाना बाकि मैंने जो mcqs कराए है most लिए आपको इन में से मिल जाएंगे अगर आप इनको अच्छे से करके जाओगे समझ के जाओगे तो और reactions की रही बात reactions की ज सारी नहीं है काम की जो जो reaction काम की है उनको important questions में आड़ कर रखा है चाहूं तो आप PDF purchase कर सकते हो जिसके अंदर आपको सारे mcq सारे important question topic wise यानि कि मैंने किस तरीके से बना रखे PDF वो समझ लो questions only है उसमें वैसे यह चीज़ ध्यानक ना कहीं तुम सोचो answer के साथ मिलेगी questions है और उसमें आपको सुरू में जो है सारे जरूरी important reaction या topics हैं जो exam में सबसे ज़्यादा आते हैं उसके बाद मिलेंगे mc क्या हूं उसके बाद मिलेंगे extra questions अगर उनको भी आप पढ़ लेते हो सारे questions को पढ़ लेते हो अच्छे से तो इसका मतलब यह है कि आप full mark score कर सकते हो अगर pass होना है तो mc के वर उपर वाले question पढ़ लेना अराम से तुम्हारे बढ़िया number आ जाएंगे बढ़िया का मतलब है full mark score नहीं कर सकते लेकिन ठीक ठाक number आपके आजाएंगे pass से भी ज्यादा ठीक है अब आपके उपर आप कितना पढ़ते हो कितनी मेहनत करते हो मेरा purpose से मैं आपको guide कर सकता हूं आपको बता सकता हूं लेकिन अशर नहीं है ना कि मैं रटवादू सारी चीज़े यह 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 रट रट के भाग जाओं तो वह काम नहीं होता है ना तो concept clear होने जरूरी है chemistry में नहीं तो number कटते हैं और आपको भी पता है सबसे जो hard subject है आपका वह chemistry रही है है ना तो अच्छे से पढ़के जाना मैंने सारी चीज़े बता दी हैं में भी करा दी हैं सिप्रेक्टिस कर लेना website पर Google पर जाना सर्च कर लेना CCL chapter.com तो इस website से आप practice भी कर सकते हैं दो तिन बार प्रेक्टिस कर लोगे तो याद भी होने लग जाएंगे वह compound आपको वह questions याद होने लग जाएंगे simple वाले और जिस जिसने वीडियो लाश्ट तक देखिया कमेंट में जरूर बताना कि सर हमने वीडियो लाश्ट तक देखिया ताकि मुझे भी थोड़ी तस झाले तक देखिया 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 तक